इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा Kinematics का लेक्चर नंबर 17 और friction का पार्ट थर्ड। आज आपकी इस पार्ट के अंदर थ्योरी एकदम फिनिश हो जाएगी और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके अंदर मैं आपको friction पर बेस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, ठीक है, और कॉन्सेप्चुअल और थ्योरेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व कराऊंगा। आज जो मुझे आपको जो मेजर पोर्शन खत्म करना है वो है सबसे पहला टॉपिक angle of friction यानी घर्षण कोण, और दूसरा है angle of repose यानी विराम कोण, और तीसरा है रूल्स ऑफ friction यानी friction के कुछ रूल्स आपको मुझे बताने हैं, और फोर्थ है कि हमको friction को कम करने के लिए क्या-क्या चीज यूज करनी चाहिए। ठीक, अब देखो मैं आपको सबसे पहले एक्सप्लेन करूंगा कि angle of friction यानी घर्षण कोण क्या होता है, ठीक है ना। तो देखो ये मेरे पास एक बॉक्स है, एक बॉडी है, और ये बॉडी एक सरफेस पर रखी हुई है, ठीक। और ये बॉडी पता है रेस्ट में है, किसमें है बॉडी? रेस्ट में, ठीक, यानी विराम अवस्था में है बॉडी, रेस्ट में है। और मैं इसको एफ फोर्स से खींच के ले जाना चाहता हूं, लेकिन ये बॉडी खींच नहीं रही है, यानी किसमें है? रेस्ट में है, ठीक। तो देखो आप इस बॉडी पर कितने फोर्सेस काम करेंगे। एक फोर्स तो आपको ऊपर की तरफ लगेगा, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, सिंपल, ठीक, जिसको मैं एन या आर से रिप्रेजेंट कर सकता हूं। अब ये बॉडी जब एफ फोर्स से मैं इसको खींच के ले जाना चाहता हूं, लेकिन ये जा नहीं रही है, खींच नहीं रही है, इसका मतलब यहां पीछे की तरफ एक friction force लग रहा होगा। क्या लग रहा होगा? F, that is F, friction force यानी घर्षण bal, friction force. लेकिन ये जो friction force होगा उस friction force की मैक्सिमम वैल्यू होगी, लेकिन मैं इसको एफ फोर्स से खींच के तो ले जा रहा हूं, लेकिन ये बॉडी खींच नहीं रही है, जा नहीं रही है, वो रेस्ट में है। इसका मतलब यहां जो friction की वैल्यू होगी वो मैक्सिमम होगी, ठीक है ना। तो जो static friction होगा उसकी वैल्यू कैसी होगी? मैक्सिमम। इतनी बात तो समझ में आती है। अगर बॉडी रेस्ट में है तो कौन सा friction? Static friction यानी स्थैतिक घर्षण। और जब ये खिंच नहीं रही है फोर्स लगाने पर, इसका मतलब जो static friction है उसकी वैल्यू कैसी होगी? मैक्सिमम, ठीक। या मैं इसको और क्या बोल सकता हूं? Limiting friction, F L, clear, ठीक है ना। तो मैं इसको limmiting friction यानी सीमांत घर्षण भी बोल सकता हूं, limmiting friction, सीमांत घर्षण, ठीक। अब देखो यानी दो फोर्सेस आपको दिख रहे हैं, एक तो normal reaction force upward direction में लग रहा है और एक static friction का maximum, maximum static friction that is limiting friction यानी सीमांत घर्षण लग रहा है, ठीक है ना। अब देखो आप नॉर्मल रिएक्शन फोर्स और लिमिटिंग फोर्स के बीच में होके, ठीक है, ये ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे? रिजल्टेंट फोर्स यानी परिणामी बल। दिस इज रिजल्टेंट फोर्स, इसे क्या बोलेंगे हिंदी में? परिणामी बल। ठीक है, तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो कहां से होके जाएगा? इन दोनों के जस्ट बीच में होके जाएगा, दैट इज रिजल्टेंट फोर्स। अब देखो ये जो आपको एंगल दिख रहा है, ये, ये नॉर्मल रिएक्शन से और रिजल्टेंट फोर्स के बीच में से ये जो एंगल आपको दिख रहा है दैट इज थीटा, जिसको मैं थीटा से डिनोट कर रहा हूं। इसी को हम बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं angle of friction. क्या बोलते हैं? angle of friction. ठीक है, तो angle of friction को मैं किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूं? थीटा से। क्लियर? तो थीटा कुछ नहीं होता, सिंपल है, नॉर्मल रिएक्शन फोर्स और रिजल्टेंट फोर्स के बीच का जो एंगल है उसे हम क्या बोलते हैं? Angle of friction. इतनी बात क्लियर है। अब दूसरी बात यहां पे क्या आती है कि angle of friction की वैल्यू कितनी होती है, उसका मान कितना होता है। अब आप देखो, मैं आपको एक चीज सॉल्व करके दिखाता हूं। यहां से अगर मैं टेन थीटा की वैल्यू निकालूं, क्या निकालूं? टेन थीटा। ठीक है, तो देखो मैं इस तरीके से इसको ज्वाइन कर सकता हूं। ठीक, तो टेन थीटा सामने वाला परपेंडिकुलर, यानी इसका मतलब क्या है, ये और ये दोनों क्या हो जाएंगे? इक्वल। तो क्या हो जाएगा ये friction force, तो टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा? static friction का maximum value upon base, base कितना है? नॉर्मल रिएक्शन। लिख सकता हूं ये बात। और मुझे पता है कि एफ एस मैक्सिमम यानी limmiting friction का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है? म्यू एस इंटू एन। और मैं यहां इसकी वैल्यू पुट कर सकता हूं, यानी एफ एस मैक्सिमम की वैल्यू कहां पुट कर सकता हूं? यहां। तो ये क्या आ जाएगा? Mu S into N upon N, N से एन कैंसिल, तो देखो टेन थीटा बराबर क्या निकल के आ गया? म्यू एस। ठीक है, टेन थीटा बराबर क्या निकल के आ गया? म्यू एस। ठीक, ये बात क्लियर है। म्यू एस क्या है? कोफिशिएंट ऑफ static friction. ठीक है, यानी स्थैतिक घर्षण गुणांक, static friction. अगर आप यहां से थीटा निकालोगे तो क्या हो जाएगा? टेन इनवर्स म्यू एस। तो आपका जो angle of friction निकलेगा वो कितना निकलेगा? थीटा बराबर टेन इनवर्स म्यू एस। ये आपको एक एग्जैक्ट वैल्यू मिलके आ गई angle of friction की। ठीक है ना, तो angle of friction जो होता है वो नॉर्मल रिएक्शन और रिजल्टेंट फोर्स के बीच का एंगल होता है। ठीक है, दैट इज थीटा, जिसको मैं थीटा से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। और इसकी वैल्यू कितनी होती है? टेन थीटा बराबर म्यू एस, और थीटा की वैल्यू होती है टेन इनवर्स म्यू एस। ठीक है ना, अब आप ये चीजें अच्छे से नोट करो, इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा angle of repose यानी विराम कोण।
अब देखो angle of repose यानी विराम कोण, angle of repose का वास्तव में मीनिंग क्या होता है, ठीक है। तो देखो ये मेरे पास एक एम मास का ब्लॉक है, एक बॉडी है, एक बॉक्स है और एक किसी सरफेस पर रखा हुआ है, ठीक है। तो आपको मैं एक एग्जांपल के थ्रू चीजें एक्सप्लेन करूंगा ताकि चीजें बहुत अच्छे से समझ में आए। देखो ये मेरे पास एक सरफेस है, ठीक है, ये वाली सरफेस है और इस सरफेस के ऊपर एक एम मास का ब्लॉक या बॉक्स रखा हुआ है, ये ठीक, ये रखा हुआ। अब आप देखो अगर मैं इस सरफेस को ऊपर की तरफ उठाता हूं, ठीक है, ठीक है, यानी एक टाइम बाद ये बॉडी, ये बॉक्स इस सरफेस से फिसलने लगा, ठीक है। तो इससे पहले क्या सिचुएशन रही होगी, इससे ठीक फिसलने से पहले, दोबारा सुनो, ठीक फिसलने से पहले जो एंगल था जिस पर ये वस्तु नहीं फिसल रही थी, उस एंगल को हम बोलते हैं angle of repose यानी विराम कोण, ठीक है ना। दोबारा समझो, जब ये वस्तु फिसल रही थी, फिसलने से पहले, जब ये वस्तु फिसल रही थी, इसके फिसलने से पहले एक ऐसा पॉइंट होगा जिस पर ये वस्तु नहीं फिसल रही होगी, फिसलने से पहले वो जो एंगल बना रही होगी उसको हम बोलते हैं angle of repose, ठीक है, यानी विराम कोण। देखो आप, ये मेरे पास एक सरफेस यही, ठीक, और मैंने इसको करीब इतना उठा दिया और यानी ये रखी वो बॉडी, ये बॉक्स, ठीक, एम मास का ये बॉक्स रखा हुआ है और ये जो एंगल है ना, ये वाला एंगल, इतने एंगल पर, जिस एंगल को बोल रहा हूं मैं अल्फा एंगल, क्या बोल रहा हूं इसको मैं, अल्फा, ठीक है। ये वो एंगल है अल्फा जिस पर ये बॉडी नहीं फिसल रही है, यानी रेस्ट में है बॉडी, ठीक है, ये वो कंडीशन है। जैसे मैं अगर इसे इस, इस एंगल से अगर हल्का सा भी इसको ऊपर कर दूंगा, इसको और ऊपर कर दूंगा, इस एंगल को बढ़ा दूंगा, अल्फा को और मैं बढ़ा दूंगा, ठीक है ना, तो बॉडी क्या करेगी, फिसलने लग जाएगी, ठीक है। तो इस फिसलने से पहले जो एंगल है, जो अल्फा है, जिस पर ये बॉडी नहीं फिसल रही है, फिसलने वाली है लेकिन फिसल नहीं रही है, मतलब बॉडी किसमें है, रेस्ट में, उस एंगल को हम बोलेंगे angle of repose. तो अल्फा क्या है, angle of repose यानी विराम कोण, angle of repose, विराम कोण, ठीक है। तो हम इसको अल्फा से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक। अब आप देखो यहां से इस पर जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स होगा हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, ये सरफेस है तो इस सरफेस के कहां होगा, ऊपर की तरफ, बिल्कुल परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ लगेगा नॉर्मल रिएक्शन फोर्स, ठीक है। और डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या लगेगा इस पर, नीचे की तरफ mg, इसका वेट mg लगेगा, ठीक। अब देखो आप, ये नॉर्मल रिएक्शन फोर्स नीचे की तरफ, यानी ये अगर एंगल अल्फा है तो ये वाला भी एंगल क्या होगा, अल्फा। इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक तो ये वाला और एक ये वाला, ठीक, ये वाला जो एंगल, ये जो एंगल अल्फा बन रहा है, तो अल्फा जिसके साथ बनता है वो क्या होता है, कॉस थीटा। तो ये क्या बन जाएगा आपका, एम जी कॉस अल्फा, और ये क्या बन जाएगा आपका, एम जी साइन अल्फा। कोई प्रॉब्लम? अब ये क्या कर रही होगी, बॉडी को M G sine alpha force से नीचे की तरफ खींच रही होगी, लेकिन बॉडी रेस्ट में चलने ही वाली है लेकिन चली नहीं है, तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या जनरेट हो रहा होगा, एक friction force लग रहा होगा। और friction force कैसा होगा, static friction, और उसकी वैल्यू कैसी होगी, मैक्सिमम, जिसको हम क्या बोलेंगे, limmiting friction, यानी एफ एल, सीमांत घर्षण। क्योंकि अभी बॉडी रेस्ट में चलने ही वाली है लेकिन चली नहीं है, वो वाली सिचुएशन है, तो उस टाइम यहाँ जो friction जनरेट होगा वो static friction की मैक्सिमम वैल्यू होगी, जिसे हम limmiting friction के नाम से जानते हैं, यानी सीमांत घर्षण के नाम से जानते हैं। इतनी बातें समझ में आती हैं। अब आप देखो जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है और एम जी कॉस अल्फा है, उन दोनों का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा, डायरेक्शन अपोजिट है लेकिन मैग्नीट्यूड कैसा होगा, इक्वल। तो मैं यहां से ये बोल सकता हूं कि एन बराबर एम जी कॉस अल्फा, ये इक्वेशन नंबर वन। और आप देखो एम जी साइन अल्फा और static friction का मैग्नीट्यूड इक्वल होगा, तो मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूं, यहां से F S maximum, F S maximum बराबर M G sine alpha, M G sine alpha, ये इक्वेशन नंबर सेकंड। अगर आप मैं सेकंड को, ठीक है, फर्स्ट से डिवाइड कर दूंगा तो देखो ये क्या आ जाएगा, F S maximum upon N बराबर एम जी से एम जी खत्म, साइन अपॉन कॉस कितना आ जाएगा, टेन अल्फा, ठीक है। और हमारे पास एक स्टेटमेंट होता है कि एफ एस मैक्सिमम का फॉर्मूला कितना होता है limmiting friction का, वो होता है म्यू एस इंटू एन। तो यहां मैं क्या पुट कर दूंगा, mu S into N upon N बराबर टेन अल्फा। आप देखो एन से एन खत्म तो क्या बचा, म्यू एस बराबर टेन अल्फा। तो ये वैल्यू निकल के आ गई म्यू एस बराबर टेन अल्फा। म्यू एस क्या है, कोफिशिएंट ऑफ static friction, ठीक है, यानी स्थैतिक घर्षण गुणांक। और यहां से अगर आप अल्फा निकालोगे, angle of repose निकालोगे, तो अल्फा क्या निकल के आ जाएगा, tan inverse mu S. Clear. तो आपको अल्फा की जो वैल्यू दिख रही है वो क्या होती है, टेन इनवर्स म्यू एस। अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा था angle of friction, ठीक है, यानी घर्षण कोण, वहां जो वैल्यू थी, जो थीटा था, angle of friction था, वो कितना था, टेन इनवर्स म्यू एस। और यहां आप देख रहे हो angle of repose भी क्या है, टेन इनवर्स म्यू एस, ठीक है। दोनों क्या है भाई, टेन इनवर्स म्यू एस बराबर थीटा और टेन इनवर्स म्यू एस बराबर अल्फा। अल्फा क्या है, angle of repose, थीटा क्या है, angle of friction, घर्षण कोण। इस केस में क्या हो जाएंगे दोनों, थीटा और अल्फा क्या होंगे, इक्वल। तो ये रिलेशन होता है आपस में थीटा और अल्फा में, यानी angle of repose बराबर angle of friction, ठीक है। तो angle of friction यानी घर्षण कोण बराबर angle of repose.
यानी angle of repose, ठीक है, यानी विराम कोण, दोनों क्या होते हैं इक्वल, ये रिलेशन होता है। यहां से हम ऐसे भी बोल सकते हैं इसको कि आप देखो यहां से अगर ये भी तो था टेन थीटा बराबर म्यू एस, और यहां से क्या हो जाएगा टेन अल्फा बराबर म्यू एस, तो यानी टेन थीटा बराबर टेन अल्फा, ठीक है। तो यहां से थीटा बराबर क्या आ जाएगा अल्फा, तो टेन थीटा बराबर क्या होता है टेन अल्फा, और थीटा बराबर क्या आ जाएगा अल्फा, ठीक। तो मैं ये बोल सकता हूं कि जो वाकई में अल्फा होता है angle of repose और जो थीटा होता है angle of friction, दोनों क्या होते हैं इक्वल, ये दोनों में रिलेशन होता है, ठीक। ये चीजें आप बहुत अच्छे से नोट करो। इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कुछ रूल्स हैं friction के, वो आप फॉलो करने, करने पड़ेंगे आपको, तभी चीजें friction पर डिपेंडेंसी और अनडिपेंडेंसी की बात क्लियर होगी, ठीक। अब देखो कुछ रूल्स हैं friction को समझने के लिए, ठीक है, यानी घर्षण के कुछ नियम हैं। पहला रूल क्या बोलता है, फर्स्ट रूल कि friction does not depend upon area of contact, यानी संपर्क क्षेत्रफल, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूं friction does not depend upon area of contact. इसका मतलब क्या है, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट का मतलब होता है संपर्क क्षेत्र, ठीक। इसका मीन्स क्या है, देखो आप, ये बोल रहा है कि friction does not depend upon area of contact. मान के चलो मेरे पास एक बॉक्स है, ठीक है, एक बॉक्स है इतना चौड़ा है और एक बॉक्स है इससे कम चौड़ा, यानी एक बॉक्स का एरिया बहुत ज्यादा है, एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट बहुत ज्यादा है, और एक का एरिया क्या है बहुत कम है। यहां मैं मास दोनों का सेम रख रहा हूं, ठीक है। अभी मैं आपको नेक्स्ट प्रॉपर्टी के अंदर बताऊंगा कि मास का लॉजिक क्या है। अभी आप देखो दोनों का मास सेम है बट एरिया क्या है अलग अलग है। एक का एरिया बहुत ज्यादा है और एक का एरिया बहुत कम है, मासेस दोनों के सेम है, ठीक है। तो आप बताओ दोनों को खींचने में क्या मुझे फोर्स ज्यादा लगाना पड़ेगा या वहां जो friction जनरेट होगा क्या वो अलग अलग friction जनरेट होगा? दोनों केस में friction सेम जनरेट होगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा अगर उसका एरिया चाहे ज्यादा है चाहे उसका कम है। मुझे उसको खींचने में दम तो उतना ही लगाना पड़ेगा ना, ठीक है। आप समझो कि एक रॉड है और एक उसका एरिया बहुत ज्यादा है और एक रॉड है उसका एरिया बहुत कम है, लेकिन मास दोनों का सेम है, ठीक है। तो उसको खींचने में जो friction लग रहा होगा दोनों पर क्या लग रहा होगा इक्वल। तो इसलिए मैं बोल सकता हूं कि जो friction होता है वो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर डिपेंड नहीं करता। लेकिन यहीं से अगर मैं दूसरा पॉइंट आपको बोलूं कि rolling friction, rolling friction, rolling friction का मतलब होता है लोटन घर्षण, ठीक है। तो rolling friction depends upon the area of contact, area of contact. But जो लोटन घर्षण होता है, rolling friction होता है, वो एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट पर डिपेंड करता है। मतलब क्या है इस बात का, देखो आपके पास एक बाइक है और बाइक के अंदर पहिया जो है, है ना, उसके अंदर हवा भरी हुई है, और अब दूसरी बाइक है उसके अंदर जो पहिया है उसमें से हवा निकाल दी तो उसका एरिया ज्यादा हो जाएगा इन कंपैरिजन ऑफ पहले वाले में जिसमें हवा भरी हुई है। अब आप बताओ आपको किसको खींचने में, किसको खींचने में ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, जिसमें हवा नहीं है, जिस टायर के अंदर हवा नहीं है, इसका मतलब वहाँ friction क्या हो रहा होगा जनरेट ज्यादा, और जिसके अंदर हवा भरी हुई है वहाँ friction कम जनरेट हो रहा होगा, तो मैं आसानी से उसको खींच के ले जा सकता हूँ, ठीक है, चला सकता हूँ उसको आसानी से। तो क्या rolling friction area of contact पर डिपेंड करता है? यस, डिपेंड कर रहा है। क्लियर। अब देखो तीसरा पॉइंट क्या है कि जो friction होता है, friction वो मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी वो मास पर डिपेंड करता है, द्रव्यमान पर डिपेंड करता है। इसका मीन्स क्या है, देखो आप समझो, एक मेरे पास 50 किलोग्राम का बॉक्स है और एक मेरे पास 200 किलोग्राम का बॉक्स है। किसको मैं आसानी से खींच के ले जा सकता हूं? 50 किलोग्राम के बॉक्स को। क्या मैं 200 किलोग्राम के बॉक्स को खींच के ले जा सकता हूं? नहीं। क्यों? क्योंकि वहाँ friction ज्यादा जनरेट हो रहा होगा, उसको मुझे खींचने में ज्यादा दम लगाना पड़ेगा। इसका मतलब friction मास पर भी डिपेंड करता है। इतनी बात समझ में आती है। फोर्थ केस आप देखो कि friction, friction depend upon, depends on the nature of surface, nature of surface. किसी सतह की प्रकृति, सतह चिकनी है या सतह खुरदरी है, इस पर तो friction डिपेंड करता है। ये बात तो कॉमन सी है, इसको हमें समझ में आ जाना चाहिए कि जो friction है वो नेचर ऑफ सरफेस पर डिपेंड करता है, ठीक है। सतह कितनी चिकनी है वहाँ friction कम होगा, सतह खुरदरी ज्यादा होगी वहाँ friction ज्यादा होगा, ठीक। तो ये बात तो क्लियर है कि जो friction होता है वो नेचर ऑफ सरफेस पर डिपेंड करता है, क्लियर। लेकिन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो आप कि rolling friction में rolling friction is less than the sliding friction, sliding friction. इसका मीनिंग क्या है कि rolling friction कम होता है स्लाइडिंग friction से। अब आप देखो किसी चीज को आप खींच के ले जा रहे हो, ठीक है, और एक चीज को आप रोल करके, ठीक है, जैसे मान के चलो एक, एक टायर है, उसके अंदर हवा भरी हुई है, ठीक है, उसको आप लेके जा रहे हो, और एक चीज को आप बॉक्स है, ठीक है, उसको आप खींच के लेके जा रहे हो, तो किसको खींचने में आसानी होगी, किसको चलाने में आसानी होगी? ऑब्वियस सी बात है टायर को, क्योंकि टायर कैसा मोशन करेगा, रोलिंग मोशन, ठीक है। लेकिन जब इसको खींच के ले जा रहे होंगे वहां friction ज्यादा जनरेट हो रहा होगा। इसका मतलब जो स्लाइडिंग friction है वो कैसा होगा, ज्यादा in comparison of rolling friction. तो rolling friction की वैल्यू कैसी होगी, कम, कम होगा rolling friction, लेकिन स्लाइडिंग friction क्या होगा, ज्यादा, क्योंकि उसको खींचने में हमें ज्यादा दम लगाना पड़ेगा in comparison, in comparison of tyre को चलाने में। इतनी बात समझ में आती है? तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे कि friction के ऊपर, ठीक है ना। अब इसके बाद देखो कि friction को कम करने के लिए क्या-क्या चीज हमें यूज करनी चाहिए, ठीक। तो friction को अगर हम कम करेंगे तो उसके लिए हमें लुब्रिकेंट, ठीक है, ऑयल, ग्रीस, ये चीज हम यूज कर सकते हैं, ठीक। तो देखो लुब्रिकेंट, या मैं बोलूं ग्रीस, ठीक है, या मैं बोलूं ऑयल, ठीक है, तेल। अगर हम किसी सरफेस पर इनको डाल देते हैं तो वहां friction क्या हो जाता है, कम हो जाता है। क्या हो जाता है, friction क्या हो जाता है, कम, ठीक है, डिक्रीज हो जाता है, ठीक। तो इन चीजों को यूज करने से friction कैसा हो जाएगा, कम, ठीक। आई थिंक सारी चीजें क्लियर होंगी। ऑलरेडी आपको इस टॉपिक के अंदर मैंने angle of repose, angle of friction और रूल्स ऑफ friction, ठीक है, और friction को कम कैसे करेंगे, ये चीजें आपको क्लियर हो जानी चाहिए, ठीक है। अब आपकी ऑलरेडी friction यानी घर्षण की थ्योरी खत्म हो चुकी है। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर friction पर बेस्ड थ्योरेटिकल यानी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स सॉल्व कराऊंगा। तब तक वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले।